दोस्तों नमश्कार लोक सिवायोग उत्तर प्रदेश के तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें बताये गया है कि आयोग की परिक्षाओं की गुडवत्ता और सुचिता इसको सुनिश्यत करने के लिए 80 विशे विशेशग्यों को पैनल से आयोग के पैनल से हटाया जा रहा है तो एक बड़ी खबर है और अच्छी खबर इसलिए है उसका मैं कारण आप लोगों को बताना चाहता हूँ बहुत लंबे समय से आयोग की दो आधारों पर सबसे अलोचना होती आ रही है आलोचना के बहुत सारे बिंदू है लेकिन दो आधार ये हमेशा अनवरत कायम रहे हैं लगातार रहे हैं पैटर्ण चाहे जो रहा हो पहला प्रिलिम्स में गलत प्रश्णों की संख्या गलत प्रश्ण मनाना जबकि एक भी प्रश्ण गलत नहीं होना चाहिए इतनी बड़ी परिक्षा है और एंसर की गलत देना इसके बाद रिवाइज एंसर की बनाना देखे पैनल के जो लोग हैं उनका कहां कहां रहता है मैं ये आपको बताना चाहता हूँ इन्वालवेशन फिर उसके बाद विशे विशेशक कापी चेक करते हैं आपकी मैंस का जो आपका पेपर बनाते हैं स्रेट करते हैं मैंस की कापी चेक करते हैं मेंस की कॉपी में बहुत सारी अनिमित्ताइं देखी जाती है जो लोग अपनी कॉपी देखने जाते हैं किस तरह से जाची गई, किस तरह से नंबर दिये गए हैं उनके दिल से पूछे कि जब अपनी कॉपी देखकर आए तो क्या बीती उन पर बहुत ही illogical तरीके से copy check होती है आँख मूद कर ऐसा लगता है चेक की गई है तो ये शिकायते हमेशा से रही है एक जुवा हो गया था मुख्य परिक्षा कि आप कुछ भी लिख करा या अच्छे से अच्छा लिखिए आपको number नहीं दिये जा रहे हैं और कोई कुछ भी लिख करा जा रहा है वो finally select हो जा रहा है ये भी अंतर देखा जा रहा थे किसी विशे में बहुत अच्छे marks मिल रहे हैं किसी विशे में एकदम दोसों के नीचे दे रहा है अकारण ही किसी विशे में इस बार अच्छे marks दिये उसी examiner ने अगली बार marks गिरा दिये एकदम से mood के उपर हो गया था उसके इसके अलामाई देखिए ये सब चीजे हैं उसके बाद साक्षातकार में भी कुछ लोग कुछ लोग को आयोग पाया गया कि वो साक्षातकार लेने लाइक ही नहीं है moderation में जो पैनल के लोग जो moderate करते थे वो भी गलत तरीके से करते थे उसमें भी अनिमित्ताइप आई आती थी इनकी शिकायत बहुत पहले से हुई थी CBI जांच हो रही थी लेकिन हटाया नहीं गये थे अब जाकर कारवाई हुई है ठीक है तो scaling moderation वाले जो थे वो पैनल के लोग उन पर भी कारवाई हुई उनको हिटा गया है तो कई मायनों में इसका विस्टेशन करनी की आउशकता है पहली बात तो सिर्फ ये तो उपरी बाते हैं कुछ अंदरूनी बाते भी है ये बात सर्व विदित है कि बहुत सारे लोग इन पैनल में जो लोग थे जो कुछ भष्टाचारी व्यक्तित्यों के लोग थे इनका सहरा ले करके select भी हुए हैं examiner से अपना code तुड़वा करके मुहमागी रकम देख करके अपने नंबर भी बढ़वाए है योग जो शात्र थे वो उनकी वज़े से असफल हो गए हैं आयोग शात्रों का selection हुआ है ये सब लंबे समय से चला आ रहा है जिसकी प्रक्रिया अब थम जाएगी इतना बड़ा action ये मामूली action नहीं असी लोगों को एक साथ हटाए जाना है बहुत बड़ा action है बहुत बड़ा एक अपने आप में बहुत बड़ी news है अलाकि इसकी चर्चा उस तरीके से नहीं हो रही है क्योंकि बहुत सारे लोग परिचित नहीं है कि क्या-क्या ये सब गड़बड कर रहे थे पूरे career के साथ आपके खिलवाड कर रहे थे कुछ नहीं बात करें तो prelims में अगर 10-10-15-15 प्रश्ट डेलीट हो रहे है कोई भी prelims पास कर सकता है कोई भी prelims फेल हो सकता है ये इस्थिती थी एक बड़ा विशे था जिस पर बहुत ज़दा जर्चा नहीं हुई होनी चाहिए थी और एक अच्छा कदम मनाया सकता है लेकिन अच्छा कदम तब होगा जब इनके अस्थान पर योग की लोगों को ले आया जाए एक बात और थी कि इसमें से काफी लोग काफी बुजुर्ग हो गए थे और उनकी जो काफी चेक करने की जो ख्षमता थी आखों से दिखाई कम पढ़ना या फिर कुछ लोग बिमार भी थे बिमार अवस्था में वो काफी चेक करते थे ये उनके साथ भी जादती थी अपने साथ वो जादती करते थे और आपके साथ तो थी तो ऐसे लोगों को भी हटाया गया है सम्मान के साथ फिलहाल अब ये देखने वाली बात होगी भोईश में कौन-कौन लोग आते हैं लेकिन उमीद करेंगे कि जो चैन हो आला कि इसमें दिया गया है कि आयोग देश भर के विशेशग्यों को जो प्रतिश्ठित हैं विशेशकर UPSC की कौपी चेक करने वाले UPSC में जो विशेशग्य होते हैं उनको भी ले आने का प्रयास किया जाएगा आला कि संसाधन इतने आयोग के पास नहीं है तो हो सकता है कुछ लोगों को ये सिट कर लें लेकिन सब को पैनल पे ले आना इनना सिर्थ मुश्किल है बलकि असंभो भी है आयोग उत्तरवदेश लोग से आयोग के लिए लेकिन प्रदेश में भी और अन्य प्रदेशों में जो विशे विशेशग्य है प्रतिश्ठित विद्वान जो है उनको बिलकुल हिस्सा बनाया जा सकता है इससे असर क्या होगा तो असर जो होगा पहली बात तो प्रिलिम्स मलब जो हो सकता है देखिए अब भीशे के गर्व में है वो चीज़ प्रिलिम्स में पेपर का जो अस्तर है उसमें भी आपको changes नजर आ सकते हैं paper pattern में change आ सकता है मुख परिक्षा के paper pattern में उसके अस्तर में change आ सकता है copy की जो checking होती थी अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि अब बकाइदा बताया जाएगा उनको model answer दिये जाएंगे उसके आधार पे copy चेकोगी ये बहुत लंबे समय से demand रही है कि model answer दिये जाएं हर question के उसको देख करके copy चेक करें उसके आधार पे copy चेक करें एक मानक answer होना चाहिए ऐसे नहीं अंदादुन्द कुछ भी चेक कर रहे है कोई कुछ भी लिख रहा है चेक कर रहे है तो ये होना चाहिए और इसकी परिपूर्टी अगर हो रही है जैसा कि कहा गया है तो एक अच्छा एक मूँ होगा आयो के तरफ से एक अच्छा निर्णे है तो हो सकता है भविश्य में कि आपको जो copy checking में जितनी अनिमित तैं होती थी वो दूर होती दिखें उम्मीद यह है कि partiality नहों माध्यमों के बीच विश्यों के बीच और विशे विशेशग्यव जो प्रोफेसर कॉपी चेक करते हैं उनको लेकर कई बार शिकायतें की गई हैं मौखिक और इस बार तो लिखिश शिकायत भी किसी ने की थी फेस्बुक पे किसी ने पोस्ट भी किया था उसका भी असर हो सकता है बहुत सारी चीज़े हैं इसके पीछे एक लंबा चोड़ा इतिहास है इसका कम से कम 20 वर्षों का तो अगर ये इतिहास बदल रहा है नया अध्याय अगर लिखने जा रहा है आयोग तो निश्चित रूप से उम्मीद की जा सकती कि सारी चीज़ें अच्छी हूँ बहुत बहुत धन्यवाद